So guys, here we are in a brand new chapter, decision making. अभी ये लास्ट चैप्टर है हमारे सिलेबस का और किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में ये लास्ट स्टेप होता है। हर चैप्टर के जैसे इसमें भी हम लोग डायरेक्टली ऑर्गेनाइजेशन का एग्जाम्पल नहीं देखेंगे। सबसे पहले देखते हैं एक इंडिविजुअल, एक नॉर्मल इंसान का लाइफ। एक बंदा है, वो काफ़ी अनहेल्दी है, ठीक है, वो काफ़ी अनहेल्दी है, उसके पास एक्सेस फैट है, वो उदास है इस बात को लेके। अब उसके पास दो ऑप्शन है, पहला वो डाइट करे और अपना लाइफस्टाइल को बेटर करे, एक अच्छा डाइट मेंटेन करे, दूसरा कि वो इसी तरीके से अनहेल्दी डाइट रखे। इन ऑप्शंस में से जिस ऑप्शन को ये चूज करेगा वो इसका डिसीजन होगा। अगर for example he goes for option number one, अगर वो डाइट कर रहा है तो क्या इसका रिजल्ट, इस एक्शन का रिजल्ट तुरंत मिलेगा? नहीं, टाइम लगेगा, लेकिन मिलेगा। अगर वो अपना डाइट को अनहेल्दी रखा, इसका रिजल्ट भी तुरंत नहीं मिलेगा, टाइम आने पे इसको हार्ट डिजीज होगा, इसका कोलेस्ट्रॉल लेवल अलग होगा, शुगर लेवल गलत होगा। तो टाइम के अकॉर्डिंग आपके डिसीजन का रिएक्शन आता है। बात को समझो मेरे। अभी तुम्हारे डिसीजन की आज नहीं पढ़ते और डेली ये डिसीजन लिया जा रहा है, तो एग्जाम में क्या रिएक्शन होगा? फेल। अगर डिसीजन कि आज हम एक घंटा पढ़ेंगे और डेली इसको इंक्रीज करेंगे तो एग्जाम में क्या होंगे? पास। तो सिंपल सिंपल डिसीजंस हमारे फेलियर या सक्सेस को डिसाइड करते हैं। उसी तरीके से एक ऑर्गेनाइजेशन में जो भी डिसीजन लिया जाता है वो उसके बेस्ट इंटरेस्ट के लिए होता है। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन का मैनेजर ऑर्गेनाइजेशन का नुकसान के लिए डिसीजन लेगा नहीं। अच्छा, कहीं स्ट्रैटेजिक हो या फिर कोई भी बिजनेस एक्टिविटी हो, स्ट्रैटेजिक जैसे बड़ा बड़ा बिजनेस, अ, डिसीजन कि प्रोडक्ट कैसे बनाना है, प्रोडक्ट कहाँ बांटना है, प्रोडक्ट अडल्ट कंटेंट में रखना है या फिर हर एज का ग्रुप यूज कर सकता है, ये सब, या फिर छोटा से छोटा बिजनेस डिसीजन, बिजनेस एक्टिविटी, उसमें डिसीजन जो है वो हमेशा कॉम्प्लेक्स लगेगा। डिसीजन is complex, simple नहीं होता डिसीजन लेना। अलग-अलग ऑप्शन होते हैं तुम्हारे पास, अलग-अलग ऑल्टरनेटिव्स होते हैं और डिसीजन वहां से लेना होता है। तो डिसीजन कौन लेता है जब वो सिंपल चीज नहीं हो? तो प्रोफेशनल। वो प्रोफेशनल कौन है? हम लोग, C A, C S and CMA, कहीं कहीं पे एम बी एस, ये लोग डिसीजन लेते हैं बड़ा बड़ा। क्यों? इनको पढ़ाया जाता है और ये एग्जाम क्रैक करते हैं और ये खुद को प्रूव करते हैं कि ये उसके लायक है। जबकि स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन, जो छोटे-छोटे ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, वहां पे भी मैनेजर्स होते हैं लेकिन कम होते हैं, डिसीजन वहां पे भी लिया जाता है। जबकि जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन होते हैं वहां पे ज्यादा बड़ा टीम होता है। अगेन I am repeating, जो छोटे ऑर्गेनाइजेशन है वहां पे कम मैनेजर्स होंगे, जो बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है वहां पे एक टीम होगा बड़ा सा जो कि डिसीजन लेगा। तो जस्ट इमेजिन, सिर्फ ये डिसीजन लेने के लिए कंपनी कितना खर्चा करता होगा।
अरे यही डिसीजन के बेसिस पे तो ऑर्गेनाइजेशन का ग्रोथ होता है। The whole fabric of management यानी कि डे टू डे ऑपरेशन किस पे बेस्ड है? मैनेजेरियल डिसीजंस पे बेस्ड है। एक मैनेजर को डिसाइड करना है कि उसका लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव क्या है, उसका स्ट्रैटेजी क्या है, उसका पॉलिसी क्या है, वो कैसे काम करेगा, उसका प्रोसीजर क्या है, ये सब मैनेजर डिसाइड करता है। और इस डिसीजन के बेसिस पे तुम्हारा कंपनी कहाँ जाएगा, तुम्हारा ऑर्गेनाइजेशन कहाँ जाएगा, ये डिस-, अ, पक्का होता है। इनफैक्ट जो स्टाफिंग पढ़े हम लोग, कौन कहाँ पे लगेगा, कौन करता है, यही करता है मैनेजर। इसी का ना डिसीजन होता है कि इस बंदे को यहाँ पे लगाना है। मानो वो किसी गलत इंसान को गलत काम पे लगा दे। What is staffing? Staffing is putting the right people in the right place. सही इंसान को सही काम पे लगाना, और वो गलती कर दिया इस काम में, कंपनी का लॉस होगा, कंपनी नुकसान में जाएगा। तो ये डिसीजन के बेसिस पे ही कंपनी का सक्सेस या फेलियर है। उसको डिसाइड करना है कि जॉब किस तरीके से किसको देना है, कैसे किसको मोटिवेट करना है, कैसा लीडर बनना है, सब एक मैनेजर का डिसीजन है कि वो एक हायर परफॉर्मेंस अचीव कर सके। उसको डिसाइड करना है कि किस काम को कंट्रोल करना है और कैसे करना है। सिंपल वर्ड में बोले, decision making is the substance of a manager's job. इसका मतलब एक मैनेजर का काम का विभिन्न हिस्सा, इंटरनल काम है डिसीजन मेकिंग। एक मैनेजर जब आ रहा है तो भले ही उसका जॉब में लिखा हुआ है कि वो एचआर है, ह्यूमन रिसोर्स का मैनेजर है, बट उसको डिसीजन लेना है, ये इंप्लाइड होता है, ये पता होता है। तो हम लोग सीख गए कि भैया one of the most indispensable component, एक ऐसा जो अलग नहीं हो सकता है एक मैनेजर के पर्सनालिटी से, उसका decision making. Herbert A Simon एक मैनेजमेंट को इक्वेट करते हैं डिसीजन मेकिंग के साथ। क्यों? क्योंकि जो भी मैनेजर करता है वो कुछ नहीं है सिवाय डिसीजन मेकिंग के। मैनेजर सिर्फ डिसीजन लेता है, काम कौन करता है? नीचे जो लोग हैं, सबऑर्डिनेट्स। तो हर्बर्ट ए साइमन इक्वेट किए management is equal to decision making. तो क्या होता है डिसीजन मेकिंग भैया, क्लियर हो गया। बट अगर इसका प्रॉपर डेफिनेशन देखने जाएं तो क्या होगा? फेलिक्स एम लोपेज ये क्या बोलते हैं? A decision represents a judgement. Decision judgement है, ये कौन बोला? फेलिक्स एम लोपेज बोले।
A final resolution of a conflict of needs, means और गोल। तीन चीज का बात करते हो। कॉन्फ्लिक्ट यानी कि एक टाइप का कंफ्यूजन, जरूरत यानी कि नीड्स, मींस उन जरूरत को पूरा करने का तरीका, और गोल्स हमारा ऑब्जेक्टिव। इन तीन चीज के बीच में जो कंफ्यूजन होता है उसको क्लियर करके एक डिसीजन लेना इस डिसीजन मेकिंग, एक रास्ता चुनना इस decision making. A commitment to action made in the face of uncertainty, complexity and even irrationality. जरूरी नहीं है जो उनका डिसीजन लिए वो सही हो। मैंने डिसीजन लिया कि I go for offline classes, मैं ऑफलाइन जाके पढ़ाई करूंगा। मैं वहां पे गया, कोविड पेशेंट था और मेरे को कोरोना हो गया, मैं भी कोविड अफेक्टेड हो गया, तो मेरा डिसीजन गलत था? नहीं, मेरा डिसीजन तो सही था ना, लेकिन अनसर्टेन था, पता नहीं है फ्यूचर में क्या होने वाला है, कॉम्प्लेक्स, कंफ्यूजिंग था कि जाएं या ना जाएं, और इररैशनल, बहुत बार इररैशनल होता है, सही नहीं लगता है लोगों को, लेकिन उसका जवाब जो होता है वो सही होता है। जॉर्ज आर टेरी ये भी डिसीजन मेकिंग समझाते हैं। इनका कहना है कि अल्टरनेटिव फ्रॉम टू और मोर अल्टरनेटिव्स, तुम्हारे पास दो चार ऑप्शन है, दो या फिर दो से ज्यादा ऑप्शन है, और तुमको एक चुनना है, एक ऑप्शन, एक ओपिनियन तुमको चुनना है, एक course of action. George R Terry का ये कहना है। एंड्रयू श्लैगल वो डेफिनेशन जो दे रहे हैं डिसीजन मेकिंग का, वो काफी कॉम्प्रिहेंसिव है। उनका कहना है काफी ज्यादा तक लोग इस डेफिनेशन से खुश है एंड्रयू के। उनका कहना है decision making is a process involving information, choice of alternative, implementation and evaluation. तुम्हारा एक बिजनेस है बहुत बड़ा, तुम्हारे पास इंफॉर्मेशन है कि मार्केट में इस चीज का डिमांड है, तुम्हारे पास चॉइस ऑफ अल्टरनेटिव है, ये सारे चीज को तुम मशीन बैठा के बनवा सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मार्केट में कैंडल्स का डिमांड है, तुम्हारे पास दो अल्टरनेटिव है, एक कि तुम लोगों को जाके घर घर कैंडल बांटो, दूसरा तुम दुकान में बांटो। तुमने चुना कि मैं दुकान में बांटूंगा, तो अब इंप्लीमेंट करो, बांटो उस कैंडल को दुकान में जाके, एक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम बैठाओ और लास्ट में इवैल्यूएट करो कि क्या यहां से प्रॉफिट सही हो रहा है, नहीं हो रहा है, दूसरा ऑल्टरनेटिव में जाएंगे। एक बार डिसीजन ले लिए तो उसको बदला भी जा सकता है अगर टाइम है तो, सिचुएशन पे डिपेंड करता है कंप्लीटली। जॉन मैकडोनल्ड वो डिसीजन मेकिंग का जब बात कर रहे हैं, वो एक पॉइंट पे स्ट्रेस कर रहे हैं। पहले उनका डिसीजन मेकिंग का डेफिनेशन को देखते हैं। The business executive by profession is a decision maker, uncertainty is his opponent and overcoming it is his mission. क्या सुंदर डेफिनेशन। इनका कहना है कि जो भी बिजनेस एग्जीक्यूटिव होते हैं, बिजनेस एनवायरनमेंट में जो लोग हाई पोस्ट पे होते हैं उनका काम क्या है? डिसीजन लेना। अगर उनसे पूछे तुम क्या काम करते हो, I am a decision maker, वो ये बोलेंगे अकॉर्डिंग टू जॉन मैकडोनल्ड। तो ये डिसीजन मेकिंग का अपोनेंट कौन होता है? अनसर्टेनिटी। फ्यूचर में क्या होगा इनको नहीं पता, तो इनको डिसीजन लेने में दिक्कत होगा। और इस अनसर्टेनिटी को ओवरकम करते हुए जब ये आएंगे तो वो गोल अचीव कर सकते हैं। Whether the outcome is a consequence of luck or wisdom, moment of revision is without doubt the creative event in the life of the executive. Again, a very important line. Outcome जो हो रहा है, जो रिजल्ट आ रहा है, हो सकता है वो लक हो या फिर हो सकता है उनका समझदारी का परिणाम हो, लेकिन हमेशा एक मोमेंट ऑफ रिवीजन रखना है, अपने डिसीजन को देखना है, ये हर एग्जीक्यूटिव का कर्तव्य है। तीन डेफिनेशन अभी तक पढ़े। फेलिक्स एम लोपेज क्या बोलते हैं? इनका कहना है डिसीजन मतलब जजमेंट लेना। जॉर्ज आर टेरी, इनका तो सिंपल था कि अलग-अलग ऑल्टरनेटिव है, एक चुनो। जॉन मैकडोनल्ड, इनका कहना है कि डिसीजन मेकर जो होता है उस, आ, कोई बिजनेस एग्जीक्यूटिव जो होता है उसका प्रोफेशन है डिसीजन मेकिंग, और ओपोनेंट कौन है? अनसर्टेनिटी। मिशन क्या है? इस अनसर्टेनिटी को ओवरकम करना। एक और डेफिनेशन एंड्रयू का, जो कि सबसे एक्यूरेट है लोगों के अनुसार, कि डिसीजन में जजमेंट, अ, इंफॉर्मेशन है तुम्हारे पास, ऑल्टरनेटिव है, तुमको बस एक चुनना है, उसको, उसके ऊपर काम करना है, यानी कि इंप्लीमेंट करना है, और आखिर में इवेलुएट करना है कि जो काम तुम कर रहे हो उससे वो रिटर्न मिल रहा है जिसका तुमको उम्मीद था। आगे बढ़ते हैं, next page. Thus, a decision is the selection of a course of action from several alternatives and the decision making is the process of arri-, arriving at the final se-, selection. इसको कर दो स्टार मार्क। ये एक कंक्लूजन है सारे डेफिनेशन, डेफिनेशंस को मिला के। हर चैप्टर में हर टॉपिक का हम लोग कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ें तो def-, decision making का भी पढ़ेंगे। इ-, इसका पहला characteristic, decision making is a process of making a rational choice और selecting one of the various alternative course of action. Decision making में क्या हो रहा है, तुम्हारे पास बहुत सारा कोर्स ऑफ एक्शन है, ऑल्टरनेटिव है, अलग-अलग। ऑल्टरनेटिव क्या हो रहा है, तुम्हारे पास दो ऑल्टरनेटिव है, एक तुम्हारे पास टेन रुपीज है, दो ऑल्टरनेटिव, एक तुम मार्केट में जाके सिंघाड़ा खाओ क्योंकि तुमको भूख लग रहा है, दूसरा तुम मार्केट में जाके फ्रूट खाओ। दो ऑल्टरनेटिव है, दो ऑप्शन है।
तुमको एक रैशनल चॉइस करना है। एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को सामने रखो कि अगर हम फ्रूट खाएंगे तो क्या फायदा है, क्या नुकसान है, और हम सिंघाड़ा खाएंगे तो क्या फायदा है, क्या नुकसान है। और एक रैशनल चॉइस यानी कि अपने समझ से, सूझबूझ से डिसीजन लो। पहला कैरेक्टरिस्टिक क्या? डिसीजन मेकिंग एक प्रोसेस है जिसमें रैशनल चॉइस लगता है और अलग अल्टरनेटिव से चुनना पड़ता है। दूसरा, decision making is necessary only when different alternative solution are available. Decision कब लेना पड़ेगा? जब ऑल्टरनेटिव सोल्यूशन अवेलेबल है। अरे तुमको भूख लगा और तुम्हारे पूरे सोसाइटी में सिर्फ और सिर्फ एक स्वीट शॉप है जहां पे शाम में समोसा मिलता है, तो दस रुपए में एक वही ऑल्टरनेटिव है, एक वही सोल्यूशन है जो अवेलेबल है, तो तुम डिसीजन क्या लोगे? वो तो मजबूरी है। कोविड का सिचुएशन ले लो, लॉकडाउन है पूरे देश में, तुम्हारे पास एक ही ऑप्शन है, पैदल जाओ घर, तो उसमें डिसीजन क्या लेना? जब लॉकडाउन खुला तब अलग-अलग ऑप्शंस आए कि एरोप्लेन से जाऊं या फिर ट्रेन से जाऊं या फिर बस से जाऊं या बाई कार जाऊं, क्या करूं। Third, decision making is a purposeful activity. ये एक पर्पसफुल एक्टिविटी है, इसका एक पर्पस होता है, एक एम होता है जो डिसीजन लेने के बाद अचीव करना पड़ता है। Fourth, it involves the commitment of resources and reputation of the organisation. आपके डिसीजन के बेसिस पे ऑर्गेनाइजेशन का इज्जत टिका है, पहला बात। दूसरा बात, डिसीजन जब भी लो रिसोर्सेज का जरूरत पड़ेगा ही पड़ेगा। ये अलग-अलग फॉर्म में हो सकता है, हो सकता है इंफॉर्मेशन का जरूरत हो डिसीजन मेकर को, जो डिसीजन लेगा उसको कोई इंफॉर्मेशन का जरूरत है, उसके बिना वो डिसीजन नहीं ले सकता। एग्जाम्पल, एक इंसान है जिसका नया-नया स्टार्टअप है, तो उसको डिस-, उसको रिसोर्सेज चाहिए, इंफॉर्मेशन, उनको डेटा चाहिए जिनको ये सॉफ्टवेयर बेच सकते हैं। और इस डिसीजन पे कि डेटा कहां से लेना, उनका रेपुटेशन लगा हुआ है दाव पे। And the last characteristic, it is always related to the situation and environment. Decision हमेशा सिचुएशन के अकॉर्डिंग लिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, हम लोग अभी बात किए थे कि कोविड में ट्यूशन जाना है, तो सिचुएशन को देखो कि तुम्हारे एरिया में कोविड का कितना केसेस आ रहा है, क्या हालात है, अगर खराब है तो मत जाओ और अगर सही है तो चल जाओ। तो सिचुएशन देख के, माहौल देख के, एनवायरनमेंट देख के तुमने एक डिसीजन ले लिया, सिंपल। हमने पांच कैरेक्टरिस्टिक पढ़ा, एक बार रिवाइज करते हैं। पहला, डिसीजन एक रैशनल चॉइस होता है अलग-अलग अल्टरनेटिव से चूज करने का। दूसरा, डिसीजन तभी जरूरी है जब तुम्हारे पास बहुत सारे ऑप्शन हो, मतलब एक से ज्यादा ऑप्शन हो। थर्ड, ये एक पर्पस वाला एक्टिविटी है, इसका एक गोल है, एक एम है। चौथा, डिसीजन लेने के लिए आपको रिसोर्स का जरूरत है और डिसीजन लेने के बाद आपके ऑर्गेनाइजेशन का रेप्यूटेशन उस डिसीजन के ऊपर निर्भर होता है।
फिफ्थ, डिसीजन हमेशा सिचुएशन या फिर एनवायरनमेंट से किसी ना किसी तरीके से कनेक्टेड होता है। आगे बढ़ते हैं, अलग-अलग टाइप्स ऑफ डिसीजन के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले टोटल कितने टाइप ऑफ डिसीजन है? टोटल 10 टाइप के डिसीजन होते हैं। इसको हम लोग दो-दो के ग्रुप में बांट देते हैं। पहला routine and strategic decision. Routine मतलब डेली वो डिसीजन लगता है, सुबह उठ के ब्रश करना, फ्रेश होना, ऑफिस जाना या फिर स्कूल जाना या फिर कॉलेज जाना, ये रूटीन है डेली का। टैक्टिकल या फिर रूटीन एक ही बात है, जो कि रेपिटेटिव होता है, डेली होता है, ऑन अ रेगुलर बेसिस होता है। कुछ सर्टेन रूल है इसको लेकर, प्रोसीजर है, पॉलिसी है। एक ऑर्गेनाइजेशन के नजरिए से देखो, एक ऑर्गेनाइजेशन का रूल है कि जब वहां पे एम्प्लॉय आते हैं, हाँ, एक ऑर्गेनाइजेशन का रूल है कि जब वहां पे नए-नए एम्प्लॉइज आते हैं तो उनका डाटा कलेक्ट करना है, उनका अटेंडेंस डेली लेना है और उनको ट्रेन करना है। तो ये क्या है? पहला रूल कि उनका डाटा कलेक्ट करना है, दूसरा प्रोसीजर उनको ट्रेन करना है, तीसरा अटेंडेंस लेना है। रूल कि डाटा कलेक्ट करो, ये रूल है, रिवाज है। प्रोसीजर कि वो जब आएगा उसका अटेंडेंस। पॉलिसी भी होगा कुछ कि नए वाले को इतना ही सैलरी तक देंगे। उनको इस बात के लिए कोई नया डाटा नहीं चाहिए। They neither require collection of new data nor conferring with people. कुछ इसमें टेंशन नहीं लेना, ये एक पैटर्न सेट होके रखा है, ठीक है, कि डेली सुबह आना है, ऑफिस काम करना है, यहां से काम उठाना है, काम करके उस आदमी को रिपोर्ट करना है, उसके बाद घर जाना है। ये डेली का रूटीन होता है वहां पे, तो इसमें कोई टेंशन ही नहीं है, ये आराम से होगा, इसमें डेलिब्रेशंस का जरूरत ही नहीं है। हो सकता है कभी ये कॉम्प्लिकेटेड हो, लेकिन हमेशा वन डायमेंशनल होता है, यानी इसका अलग-अलग, अ, कंफ्यूजन क्रिएट करने वाला कोई डायमेंशन नहीं है, अलग-अलग ऑप्शन नहीं है। ये एक ऐसा डिसीजन है जो सालों से लोग लेते आ रहे हैं और आपको भी वही लेना है इस ऑर्गेनाइजेशन में। इंडिया में कैसे चूज होता है प्राइम मिनिस्टर वोटिंग करके, ये एक डिसीजन है जो कि रूटीन है, हर 5 साल में सेट होगा नया प्राइम मिनिस्टर। इसके लिए क्या नया कुछ करना होगा, नया लॉ पास करना होगा? नहीं। अगर देखा जाए ये डिसीजन कौन लेते हैं, which of the people take routine decision, तो जो मैनेजर्स मिडिल और लोअर लेवल पे होते हैं वो रूटीन डिसीजन लेते हैं, और जो टॉप लेवल पे होते हैं वो स्ट्रैटेजिक डिसीजन लेते हैं। इंपॉर्टेंट।
मिडिल और लोअर लेते कौन सा डिसीजन? रूटीन। और टॉप मैनेजमेंट कौन सा डिसीजन लेते हैं? स्ट्रैटेजिक। स्ट्रैटेजिक को क्या बोलते हैं? Basic decision. Routine को क्या बोलते हैं? Tactical decision. ये सब एग्जाम्स में आ सकते हैं। ये क्या है? स्ट्रैटेजिक थोड़ा इंपॉर्टेंट होता है रूटीन वाला से। टॉप मैनेजमेंट लेता है स्ट्रैटेजिक डिसीजन, टॉप मैनेजमेंट लेता है, और कभी-कभी मिडिल मैनेजमेंट भी लेता है। लोअर मैनेजमेंट स्ट्रैटेजिक डिसीजन कभी नहीं लेगा। जो बड़े-बड़े लेवल पे मैनेजर होते हैं वही ये डिसीजन लेते हैं। The strategic decision relate to policy matters and so require a thorough fact finding and analysis of the possible alternative. देखो यहाँ पे क्या होता है ना, ज्यादा मेहनत है। लोग ऐसा सोचते हैं ना कि टॉप मैनेजमेंट को क्या ही मेहनत होता है, उसको तो कुछ काम नहीं करना रहता है, इनको ऑपरेशनल काम नहीं है, लेकिन स्ट्रैटेजी बनाने के लिए इंफॉर्मेशन चाहिए। तुमको एग्जाम निकालना है तो इंफॉर्मेशन चाहिए होगा क्या क्या स्ट्रैटेजी बनाने के लिए तुमको, कि कितना दिन बाकी है, कैसा सब्जेक्ट है, क्या क्या सॉल्व करना है, एग्जाम में क्या क्या आता है, कैसे एग्जाम देना है, सारा चीज। उसी तरीके से ये बंदा है टॉप लेवल पे, इसको सब डाटा कलेक्ट करके इवैल्यूएट करना होता होगा, अपना स्किल लगाना होता होगा और फिर डिसीजन लेना होता होगा। इसमें स्ट्रैटेजिक डिसीजन में कैसे डिसीजन लिए जाते हैं? पॉलिसी मैटर। पॉलिसी मैटर यानी कि कैसा पॉलिसी होगा, क्या रूल वगैरह बनाना है। यहाँ पे रूल्स बन गया है और उसको फॉलो करना है, और वो रूल्स कैसे बनेगा, क्या पॉलिसी होगा, क्या लॉ बनेगा, ये सब यहाँ पे टॉप लेवल पे होता है। इसके लिए अच्छा से फैक्ट फाइंड करना होगा और एनालिसिस करना होगा। इंफॉर्मेशन लो और देखो क्या क्या कर सकते हैं। एक करेक्ट प्रॉब्लम को चुनना और उसका सोल्यूशन निकालना, उसका डिसीजन लेना इनका मेन काम है। तो यहाँ पे मैनेजर ज्यादा ज्यादा सीरियस होते होंगे। एक सवाल, मैनेजर ज्यादा सीरियस कहाँ पे होना पड़ता है? रूटीन डिसीजन में या स्ट्रैटेजिक डिसीजन में? ज्यादा सीरियस स्ट्रैटेजिक डिसीजन में होना पड़ता है। क्यों? क्योंकि वहां पे जो डिसीजन लिए वही प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाला जाता है। तो पहला दो टाइप, पहला है रूटीन या फिर टैक्टिकल डिसीजन और दूसरा है स्ट्रैटेजिक या फिर बेसिक डिसीजन। आते हैं नंबर टू पे, programmed and non programmed decision. Programmed decision ये भी वही रूटीन या फिर रेपिटेटिव नेचर का है, एक रेगुलर बेसिस पे ये डिसीजन लिया जा रहा है। लेकिन जो नॉन प्रोग्राम्ड होते हैं ना, ये किसी प्रॉब्लम, नए प्रॉब्लम, अनस्ट्रक्चर्ड, स्ट्रक्चर्ड प्रॉब्लम के कारण आता है। I am sorry, unstructured problem के कारण आता है।
एक ऐसा प्रॉब्लम जो पहले किसी ने नहीं देखा। फॉर एग्जाम्पल पोलियो, तुम जानते हो कि एक बीमारी है, तो पोलियो ह्यूमन बीइंग ने देखा था, तो वो क्या करते हैं, वो बच्चे को पोलियो का वैक्सीन दिलवाते हैं छोटे से एज में। This is programme decision जो कि सरकार ने लिया। लेकिन नॉन प्रोग्राम डिसीजन था कोविड का कारण लॉकडाउन लगाना, एक अनस्ट्रक्चर्ड प्रॉब्लम था तुम्हारे सामने, एक ऐसा प्रॉब्लम जो कि नया था। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बोला भी था कि ये एक ऐसा समस्या है जो कभी ना किसी ने देखा है, कभी ना किसी ने सुना है, तो ये एक अनस्ट्रक्चर्ड प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे कौन सा डिसीजन लगता है? नॉन प्रोग्राम डिसीजन। इसके लिए कोई स्टैंडर्ड प्रोसीजर बना ही नहीं है। देखो अगर ऑर्गेनाइजेशन के नजरिए से देखें, एक एम्प्लॉय एब्सेंट करता है खुद को काम से लंबे समय तक के लिए बिना किसी को बताए, ठीक है। अभी जो सुपरवाइजर होते हैं इस एम्प्लॉय के ऊपर वाला आदमी, उसको क्या करना है? चीफ एग्जीक्यूटिव को मैटर देना है क्या? नहीं, ये खुद से मैटर डील कर सकता है। क्यों? एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर बना हुआ है, प्रोग्राम बना हुआ है। जब भी कोई इंसान, जब भी कोई एम्प्लॉय लंबे वक्त तक ऐसा एब्सेंट करे बिना बताए रीजन, वैलिड रीजन, तो उसको सस्पेंड कर दो या फिर उसका चार्ज शीट या फिर उसका पैसा काट लो। ये एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर है जो बना हुआ है। लेकिन बहुत सारे एम्प्लॉय एब्सेंट हो रहे हैं, कोई इंफॉर्मेशन नहीं दे रहे हैं, तो इसका कोई रीज-, अ, कोई प्रोसीजर बना है क्या? नहीं। इसके लिए जाना होगा ऊपर सुपरवाइजर को, चीफ एग्जीक्यूटिव के पास बोलना होगा, देखिए ना सब एब्सेंट करने लगा, क्यों? फिर वो डिसीजन लेगा। ये नॉन प्रोग्राम डिसीजन है, नया सिचुएशन आया और फिर डिसीजन लेना पड़ा। नॉन प्रोग्राम डिसीजन के लिए क्या करना पड़ता है? Thorough study of the problem, जो समस्या है उसका खूब अच्छे से जांच पड़ताल करो, साइंटिफिक एनालिसिस करो फैक्टर का, फिर डिसीजन लो। अलग-अलग डिसीजन, अ, डिसीजन लेने से पहले अलग-अलग ऑल्टरनेटिव्स को देखना काफी जरूरी होता है, चाहे वो प्रोग्राम्ड हो चाहे वो नॉन प्रोग्राम्ड हो। ऑल्टरनेटिव्स पे ध्यान रखना इज वेरी इंपॉर्टेंट। अब आते हैं नंबर थ्री में, policy and operating decision. Policy decision ना काफी जरूरी होता है, टॉप मैनेजर लेता है। अगेन पॉलिसी डिसीजन कौन लेता है? Top management. क्यों? क्योंकि भैया ये जो है ना पूरा इंटरप्राइज को इफेक्ट करता है। अच्छा, ये पॉलिसी डिसीजन क्या है? जैसे कि मानो कोई एम्प्लॉय पांच दिन के लिए एब्सेंट हुआ तो उस एम्प्लॉय के साथ क्या होगा, ये डिसीजन लेना। पहले ले लिया टॉप मैनेजमेंट, अब नीचे वाला खाली फॉलो कर रहा है उसको। मार्केट में नया प्रोडक्ट आया, क्या करना है, ये डिसीजन मैनेजमेंट ले लिया, अब बस नीचे वाले को फॉलो करना है। नीचे वाले जो फॉलो कर रहे हैं वो करेंगे या फिर नहीं, ये होता है ऑपरेटिंग डिसीजन जो कि लोअर मैनेजमेंट लेता है। कैसे करेंगे, क्या करेंगे, ये सब ऑपरेटिंग डिसीजन है। जैसे बोनस इशू, एक कंपनी में शेयर होता है, शेयर के ऊपर बोनस मिलता है कभी-कभी, ये एक पॉलिसी है, ये बड़ा-बड़ा मैनेजमेंट ही डिसाइड करेगा। क्यों? क्योंकि मानो हम गलत टाइम पे बोनस निकाल दिए तो मेरा ही नुकसान है, मेरा शेयर का प्राइस गिर जाएगा, मेरा इमेज गिर जाएगा, कुछ भी हो सकता है। लेकिन बोनस लेना है या नहीं ये तो टॉप मैनेजमेंट है। टॉप मैनेजमेंट को कौन बताएगा, इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन कौन देगा? ऑपरेटिंग डिसीजन वाला लोग, लोअर मैनेजमेंट वाला कि सर देखिए ये ये इंफॉर्मेशन है। टॉप मैनेजमेंट वाला बैठेगा, देखेगा, अपना सोच समझ से दिमाग लगाएगा और डिसीजन लेगा। तो पॉलिसी कौन देखता है? टॉप मैनेजमेंट। और ऑपरेटिंग डिसीजन कौन देखता है? Lower management. Number four, organisational and personal decision. Organisation decision मतलब जो कि मैनेजर लेता है अपने ऑफिशियल कैपेसिटी में, जो उसको काम मिला उससे रिलेटेड। ये काम वो किसी और को भी दे सकता है, बोल सकता है कि आज हम नहीं आएंगे, तुम ये डिसीजन ले लो कि कितना प्रोडक्शन करवाना है। लेकिन जो पर्सनल डिसीजन है, जो कि मैनेजर के जाती जिंदगी के लिए है, वो ऑर्गेनाइजेशन को नजर रखते हुए नहीं देख सकता और वो डेलीगेट भी नहीं कर सकता है। घर में बच्चा का बर्थडे है, क्या बोल सकता है अपने एम्प्लॉय को तुम जाके आ जाओ? नहीं, तो वो पर्सनल है। तो organisation and personal decision are two separate things. और last number five, individual and group decision. Individual मतलब एक बंदा का डिसीजन, एक इंसान का डिसीजन, और ग्रुप डिसीजन यानी कि बहुत सारे इंसान का डिसीजन। छोटे-छोटे ऑर्गेनाइजेशन में इंडिविजुअल डिसीजन, एक आदमी सारा डिसीजन लेता है, और बड़े-बड़े कंपनी में बहुत सारे लोग बैठते हैं सोच समझ से, मानो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर या फिर कोई कमेटी बैठाते हैं और फिर डिसीजन लेते हैं। छोटे ऑर्गेनाइजेशन में कौन सा डिसीजन लगता है? Individual decision. बड़े ऑर्गेनाइजेशन में कौन सा डिसीजन लगता है? Group decision. Clear है? तो these are the basic classification of decision, कैसे कैसे अलग टाइप का डिसीजन होता है। अब बात करते हैं डिसीजन मेकिंग प्रोसेस के बारे में। अभी ये टॉपिक समझने के लिए आप लोग के साथ एक एक्सरसाइज करता हूं, काफी इंटरेस्टिंग है। इमेजिन करो ये आप हो, ठीक है, आपके पास अलग-अलग ऑल्टरनेटिव है अपने बिजनेस को लेके। आप कौन हो पता है? कौन हो? मैनेजर हो किसी बड़े से कंपनी के। आपका कंपनी, अ, मानो फ्रूट जूस बनाता है, तो आपके पास अलग-अलग ऑल्टरनेटिव है उसको बांटने को लेकर। पहला ऑल्टरनेटिव कि आप शॉप्स में बांटोगे, दूसरा ऑल्टरनेटिव आप ऑनलाइन बांटोगे, तीसरा ऑल्टरनेटिव आप डोर टू डोर बांटोगे।
और चौथा ऑल्टरनेटिव कि आप सैंपल दोगे पहले और फिर जगह-जगह पे टेंट लगा के बांटोगे। ठीक है, चार अलग तरीका है। अभी क्या करना है, सबसे पहले, सबसे पहले हम लोग प्रॉब्लम डिस्कस किए कि क्या प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम है भैया कि डिस्ट्रीब्यूशन कैसे करें अपने जूस का, कैसे बांटे, लोगों तक कैसे पहुंचाएँ, ये प्रॉब्लम। हम लोग क्या किए, अलग-अलग ऑल्टरनेटिव देखेंगे, चार तरीका है पहुँचाने का। उसके बाद क्या करेंगे, इवैल्यूएट करेंगे उस ऑल्टरनेटिव को, देखेंगे ज्यादा फायदा कहाँ से हो रहा है, कम खर्च कहाँ पे लग रहा है, कम मेहनत कहाँ पे लग रहा है, बेस्ट रिटर्न कहाँ से मिल रहा है। तो सब देखने के बाद समझ में आया कि ऑनलाइन जो है वो बेस्ट लग रहा है भैया हम लोग को। This alternative is the best one. Step one, manager problem चुना कि ये प्रॉब्लम है। स्टेप टू, मैनेजर अलग-अलग ऑल्टरनेटिव देखा। और स्टेप थ्री, मैनेजर चूज किया बेस्ट ऑल्टरनेटिव को। स्टेप फोर जो कि है फॉलो अप। आप ऑनलाइन बेच रहे हो, उसके बाद ये नहीं कि एक बार डिसीजन लिया तो आराम से बैठ गए, नहीं, आपको चेक करना है टाइम टू टाइम कि क्या आपका डिसीजन सही था, क्या ऑनलाइन जो रिटर्न आपने एक्सपेक्ट किया था, सोचा था कि इतना का मिलेगा, उतना मिल रहा है। चार स्टेप था डिसीजन लेने में। इस चीज को हम लोग अब थ्योरी में देखते हैं। पहले प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करो, डायग्नाइज करो, क्या प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम कहाँ से आ रहा है, क्यों हो रहा है। Knowing the gap between what we want to happen and what is likely to occur if no action is taken. Simple word में तुम क्या चाहते हो, इंडिविजुअल लेवल पे देखते हैं, तुम्हारे पर्सनल लेवल पे मैं चाहता हूं कि मैं एग्जाम में पास हो, तो what we want, we want to pass in exam. What is likely to occur if no action is taken, अगर आप पढ़ाई नहीं कर रहे तो क्या होगा, आप पास नहीं होगे। तो ये गैप समझिए आप, इस गैप, गैप अगर हम लोग देखें ऐसे डायग्राम में, इस तरफ है what we want, इस तरफ है what we do, इसके बीच में गैप है। आप चाहते हो टॉपर बनना, लेकिन आप दिन भर करते हो मस्ती, ये गैप है। इस गैप को कैसे पूरा किया जाएगा, एक डिसीजन लेकर, एक डिसीजन लेकर कि हम पढ़ाई करेंगे प्लस एक्शन लेकर असल में पढ़ाई करना है। इस चीज से आप इस गैप को पूरा कर सकते हो और टॉपर बन सकते हो। सिंपल ग्राफ में समझ में आया। वही चीज यहाँ पे बोला है कि एक गैप है, क्या चाहिए और क्या होगा इस दोनों के बीच में।
न्यूमैन एंड समर दो लोग थे, इन्होंने निकाला था ये concept cause of the gap, कि प्रॉब्लम क्यों है और क्या है ये पता करो डिसीजन लेने से पहले। सबसे पहला स्टेप। पीटर एफ ड्रकर क्या बोलते हैं? Critical factor analysis, critical factor analysis is helpful in identifying the causes of the problem. अगर आप बैठकर फैक्टर एनालिसिस कर रहे हो कि ये प्रॉब्लम क्यों है, इस जड़ तक जा रहे हो, तो उससे डिसीजन लेने में काफी मदद मिलता है। A decision maker should collect as much information as possible before attempting to solve it. किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने से पहले प्रॉब्लम को जानो और खूब सारा इंफॉर्मेशन लो, इतना इंफॉर्मेशन लो कि इनफ हो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। If possible, in addition to facts, opinion should also be collected. Information के अलावा जरूरत पड़ने पर ओपिनियन लो। जैसे कि हमारे एग्जाम्पल में अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम था, मेरे पास एक प्रॉब्लम है, बांटे कैसे, मेरे पास चार अल्टरनेटिव है, अरे तुम जाके पब्लिक से पूछो उसको कैसे लेना पसंद है, इन डाटा कलेक्ट करो, ठीक है, ओपिनियन लो लोगों का और फिर डिसीजन लो। सेकेंड स्टेप, ऑल्टरनेटिव्स को डेवलप करना। ऑल्टरनेटिव तो डेवलप हो गया, अब बात आया इवैल्यूएशन का। इवैल्यूएशन मतलब देखना एडवांटेज और डिसएडवांटेज, सिंपल वर्ड में। देखो यहां पे क्या बोलता है, the decision maker draws balance sheet of every alternative. Advantage एक तरफ रखता है, डिसएडवांटेज एक तरफ रखता है और फिर डिसीजन लेता है। जब ऑल्टरनेटिव डेवलप करते हैं सेकंड वाले स्टेप में, तो उसको क्या-क्या चीज का ध्यान रखना है मैनेजर को, उसको वायबल और रियलिस्टिक रहना है, ठीक है। पहला, उसका डिसीजन वायबल हो, भरोसेमंद हो, और दूसरा रियल हो, ऐसे नहीं कि हवा में तीर छोड़ रहे हैं। उसको टाइम देखना है, कॉस्ट देखना है, उनको प्रॉब्लम्स देखना है क्या क्या आ सकता है, साइकोलॉजिकल बैरियर्स देखना है। न्यूपार्ट और त्रिवथा, ये जो दोनों थे, ये फोकस किए brainstorming and group participants के ऊपर। इनका कहना था कि जो ग्रुप में लोग काम करते हैं वो काफी फ्रूटफुली होता है ऑल्टरनेटिव डेवलप करने के दौरान, क्योंकि नए-नए आइडियाज आते हैं बहुत तरफ से। इनजेन्युइटी, रिसर्च, क्रिएटिव इमेजिनेशन, ये सब रिक्वायर्ड है बेस्ट अल्टरनेटिव क्रिएट करने के लिए। Again back to our topic, evaluation of alternative. क्या करना है, एक बैलेंस शीट बनाना है। एडवांटेज एक तरफ लिखो, डिसएडवांटेज एक तरफ लिखो, और जिसमें एडवांटेज ज्यादा आ रहा है और बेहतर आ रहा है उसको चूज कर लो। इस एडवांटेज और डिसएडवांटेज को प्रोस कॉन्स भी बोलते हैं।
ठीक है, सिंपल कैसे करते समझ में आ गया evaluation. The purpose of all this exercise is to limit the number of alternative to manageable size and then consider the alternative for selection. ये क्यों कर रहे हैं इवैल्यूएशन? ताकि जैसे हम लोग यहाँ पे चार इवैल्यूएशन रखें, चार रखें, तो ये चार कैसे आया होगा? मेरे सामने तो हजार अलग-अलग एप्ली-, अ, तरीका है देने का। हम ब्रोकर के द्वारा दिलवा सकते हैं, एजेंट के द्वारा दिलवा सकते हैं, हम कुछ भी कर सकते हैं सामान बेचने के लिए, लेकिन हम ये चार पे आए, ठीक है, ये चार पे हम कैसे आए? ये स्टेप से, नंबर थ्री वाला स्टेप से इवैल्यूएट करके ऑल्टरनेटिव को, ठीक है। जब हम लोग डेवलप किए ना, ये नंबर टू पे हम लोग चार ऑल्टरनेटिव पे आए, ये चार ऑल्टरनेटिव पे आने से पहले भी हम लोग इवैल्यूएशन किए, ठीक है। इवैल्यूएशन मतलब देखे कि कौन-कौन सा अल्टरनेटिव बेहतर है। कुछ यहाँ पे चीज बोला कि ये सब चीज का ध्यान रखो ऑल्टरनेटिव को इवैल्यूएट करने के दौरान। पहला कि तुम्हारे पास क्या-क्या रिसोर्स अवेलेबल है, कितना पैसा है, कितना टाइम है, उस हिसाब से तुम अपना ऑल्टरनेटिव चुनेगा। मानो तुम्हारे पास बड़ा बजट है तो तुम बड़ा ऑनलाइन जाएगा, तुम अपना खुद का वेबसाइट बना देगा। मानो छोटा बजट है तो तुम टेंट लगवा लगवा के बिकवाएगा। सेकंड, इकोनॉमी ऑफ एफर्ट, जो मेहनत हम लोग कर रहे हैं उसका रिटर्न कैसा है। मेहनत खूब है लेकिन रिटर्न काफी कम है, फायदा होगा नहीं। एलिमेंट ऑफ रिस्क इन्वॉल्व, हो सकता है रिस्क हो तो उस चीज पे ध्यान रखो। क्या रिजल्ट एक्सपेक्ट करता है उस चीज पे ध्यान, ध्यान रखो। कितना कम टाइम है, टाइम का प्रॉब्लम है कि नहीं, इस चीज पे ध्यान रखो। कॉमन गोल क्या है ये बताओ और अकम्प्लिश करना है कि नहीं, इस चीज का ध्यान रखो। इंप्लीमेंट करते दौरान क्या-क्या प्रॉब्लम आएँगे, इस चीज का ध्यान रखो। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स है। आते हैं पॉइंट नंबर डी पे, यानी कि हमारा जो लास्ट स्टेप है ऑल्टरनेटिव को सेलेक्ट करना, नहीं सेकंड लास्ट स्टेज है, ठीक है, ऑल्टरनेटिव को सेलेक्ट करना। अभी हम लोग देख लिए सारा ऑल्टरनेटिव, सारा अलग-अलग ऑप्शन देख लिए। अभी क्या करते हैं, सेलेक्ट करते हैं बेस्ट वाला, ठीक है। यही पे आता है डिसीजन लेना, ये हो रहा है डिसीजन लेना मेन। इससे पहले भी हम लोग डिसीजन लिए, पहला स्टेप में प्रॉब्लम क्या है ये डिसीजन लिए, दूसरा स्टेप में, अ, कैसे अलग-अलग अल्टरनेटिव निकालेंगे ये डिसीजन लिए, फिर उन अलग में से इवेल्युएट करेंगे ये डिसीजन लिए, फिर लास्ट में एक डिसीजन लेंगे, this is selection. और ये स्टेप में एक सक्सेसफुल मैनेजर और एक फेलियर मैनेजर के बीच में या फिर लेस सक्सेसफुल वन के बीच में डिफरेंस क्रिएट होता है। ये वाला, ये जो अल्टरनेटिव सेलेक्ट कर रहा है ये डिसाइड करेगा कि आप सक्सेसफुल हो गए या फिर unsuccessful. Drucker, Peter F Drucker, नाम सुना है? चार क्राइटेरिया रखे। पहला the risk, दूसरा इकोनॉमी ऑफ एफर्ट टाइमिंग, तीसरा लिमिटेशन ऑफ रिसोर्सेस, ड्रकर चार रखे, यहाँ पे तीन लिखा है। रिस्क, इकोनॉमी ऑफ एफर्ट, यहाँ पे कॉमा होगा, ठीक है। पेज नंबर 257 में इकोनॉमी ऑफ एफर्ट के बाद में कॉमा डालो, ठीक है। पहला रिस्क, दूसरा इकोनॉमी ऑफ एफर्ट, तीसरा टाइमिंग, चौथा लिमिटेशन, चार है, ठीक है। ओके, तो ये चार क्राइटेरिया रखे कि तुमको अल्टरनेटिव चुनना है, देख लो पहला रिस्क कितना है, जिसमें सबसे कम रिस्क है उसको चुनो। लेकिन उसके बाद देखो इकोनॉमी ऑफ एफर्ट किसमें रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बेस्ट है। हम लगाएँ सौ रुपया और बहुत सारा मेहनत, बदले में मिला दो सौ रुपया, और एक में लगा रहे हैं पचास रुपया और बहुत सारा मेहनत, बदले में मिल रहा है डेढ़ सौ रुपया, कौन सा बेटर होगा? इकोनॉमी ऑफ एफर्ट देखो, पचास रुपया के साथ कम मेहनत लग रहा है, रिटर्न ज्यादा मिल रहा है। सौ रुपया के साथ बहुत मेहनत लग रहा है, रिटर्न कम मिल रहा है, ठीक है। टाइमिंग देखो कितना टाइम है तुम्हारे पास, और रिसोर्स देखो कितना रिसोर्स है तुम्हारे पास। उसके बाद एक अल्टरनेटिव चुन लो। चुनने के बाद टाइम टू टाइम क्या करना है, इंप्लीमेंटेशन एंड फॉलो अप, ये फाइनल स्टेप है। जो अल्टरनेटिव सेलेक्ट किए टाइम टू टाइम उसको देखो कि भाई ये सही से काम तो कर रहा है, कहीं इसमें कुछ गड़बड़ तो नहीं है। ये अल्टरनेटिव चुने तो इसको बाकी लोग को बताना भी तो पड़ेगा जो कि डिसीजन मेकिंग से कंसर्न्ड है, बाकी लोग को भी तो इसको एक्सेप्ट करना होगा ताकि इसका सक्सेसफुल इंप्लीमेंटेशन हो। फॉलो अप यानी कि टाइम टू टाइम देखना कि सही चल रहा है कि नहीं। A manager should least hesitate to write out a decision that does not accomplish its objective. काफी इंपॉर्टेंट लाइन है कि एक मैनेजर को जरा सा भी नहीं डरना है, अगर कोई डिसीजन उसका ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं कर रहा है, हटाओ, नया डिसीजन लो। फ्लेक्सिबल रहो इस बात में, फिक्स्ड मत रहो, अड़े मत रहो कि नहीं नहीं काम करेगा काम करेगा, नहीं नहीं काम कर रहा है, दिख रहा है ये चीज, बदलो। A manager should see it necessary that all organizational members participate in the decision making as decision implementation. Her member participate करे, ये कौन देखता है? मैनेजर देखता है। डिसीजन मेकिंग क्या होता है, उसका कैरेक्टरिस्टिक्स, ये सब हम लोग समझ गए। सवाल आता है कि डिसीजन मेकिंग का टेक्निक क्या क्या है, किस किस तरीके से डिसीजन मेकिंग किया जा सकता है। तो टोटल छह टेक्निक्स हैं। पहला linear programming. Again this is a very important concept, एक बार याद करोगे सोचोगे हो जाए, नहीं होगा, टाइम देना होगा इसको। ओके, पहला लीनियर प्रोग्रामिंग। इसमें क्या हो रहा है, तुम्हारे सामने दो चीज होते हैं। जब कोई डिसीजन लेते हैं किसी प्रॉब्लम से रिलेटेड, ये प्रॉब्लम है, इसके इससे रिलेटेड कोई सोल्यूशन निकालना है, तो दो चीज का ध्यान रखना है इस मेथड के अकॉर्डिंग। पहला तुम्हारा रिसोर्सेस, तुम्हारे पास क्या-क्या चीज है। दूसरा कंस्ट्रेंट्स, तुम्हारे पास क्या-क्या चीज नहीं है। इस दो चीज का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। <clears throat> रिसोर्सेज बोले तो for example land, labour, capital, entrepreneurship, तुम्हारे पास ये सब होना चाहिए। कंस्ट्रेंट मानो तुम्हारे पास कुछ नहीं है, तुम्हारे पास एंटरप्रेन्योरशिप का स्किल नहीं है। बेसिकली यहाँ पे बोल रहा है कि रिसोर्सेज जो कि तुम्हारे पास है उसका ज्यादा से ज्यादा उपयोग करो। रिसोर्सेज जो कि तुम्हारे पास है उसका ज्यादा से ज्यादा उपयोग करो। और कंस्ट्रेंट्स जो कि, अ, बोल, बोल, बोल सकते हैं इस चीज को, जो प्रॉब्लम है तुम्हारे पास उसको कम से कम रखो, मिनिमम रखो। रिसोर्सेज को मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करो, बेस्ट यूटिलाइज करो, सबसे अच्छा से इस्तेमाल करो, कंस्ट्रेंट को मिनिमम रखो, जितना कम ले, जितना कम ले उतना अच्छा। देखो आओ पढ़ते हैं। लीनियर प्रोग्रामिंग एक ऐसा टेक्निक जिसमें ऑब्जेक्टिव फंक्शंस का ऑप्टिमाइजेशन होता है, कुछ रिसोर्सेज और कंस्ट्रेंट्स को ध्यान में रखते हुए। जो वहां समझाएं वही इंग्लिश में लिखा है। The objective function is either maximization of some utility, maximization of some utility और मिनिमाइजेशन ऑफ सम डिसयूटिलिटी और मिनिमाइजेशन ऑफ सम डिसयूटिलिटी, वही बात है। The technique is useful under condition of certainty. एक कंडीशन है लीनियर प्रोग्रामिंग में, एक कंडीशन है लीनियर प्रोग्रामिंग में, कंडीशन ऑफ अनसर्टेनिटी, मतलब अ कंडीशन ऑफ सर्टेनिटी। अगर तुम सर्टेन है किसी बात को लेके तभी ये वाला टेक्निक यूज होगा। फॉर एग्जाम्पल तुम सर्टेन है कि तुम्हारा एग्जाम आने वाला चार महीना में, तो तुम लीनियर प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। लेकिन तुम अनसर्टेन है कि एग्जाम कब होगा पता ही नहीं, तब लीनियर प्रोग्रामिंग नहीं हो पाएगा। सर्टेन मतलब तुमको पता है कि फ्यूचर में क्या होने वाला है, तुम श्योर है हंड्रेड टेन परसेंट उसको लेके। सेकंड, प्रोबेबिलिटी डिसीजन थ्योरी। इसमें बेसिकली देखा जाता है फ्यूचर को और बोला जाता है कि फ्यूचर प्रोबेबिलिस्टिक है ना कि डिटर्मिनिस्टिक। तुम इस थ्योरी को जब फॉलो करोगे, तुमसे कोई पूछेगा कि एग्जाम कब होने वाला है, तुम बोलोगे शायद तीन महीना बाद, प्रोबेबली आफ्टर थ्री मंथ्स। तुम डिटरमाइंड नहीं हो क्योंकि कोविड का सिचुएशन है तो श्योर नहीं है कि तीन महीना बाद, लेकिन प्रोबेबली तीन महीना बाद होगा। Various probabilities are assigned to the state of nature on the basis of available information or subjective judgment, and the likely outcome of the alternative courses of action are evaluated accordingly before a particular alternative is selected. बहुत सारा प्रोबेबिलिटी देखते हैं, सिर्फ एक नहीं, इस थ्योरी के अकॉर्डिंग अलग-अलग अल्टरनेटिव सेट करते हैं नेचर के अकॉर्डिंग, हमारे प्रॉब्लम का जितना इंफॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग, जैसा जजमेंट लेना उसके अकॉर्डिंग, और फिर एक अल्टरनेटिव वहां से सेलेक्ट करते हैं।
दो, दो ऐसा मेथड है जब ये टेक्निक यूज होता है। एक पे ऑफ मैट्रिसेस, किस तरीके से पेमेंट करें उसका एक टेक्निक होता है, इसका डिटेल में नहीं जाना। दूसरा डिसीजन ट्रीज, डिसीजन लेने से पहले ये ग्राफ वगैरह बना के हम लोग प्रैक्टिस करते हैं, मतलब श्योर होते हैं कि डिसीजन सही है कि नहीं। तो ये दो चीज में प्रोबेबिलिटी डिसीजन थ्योरी लगता है। अगेन प्रोबेबिलिटी डिसीजन थ्योरी में हमको पक्का नहीं है कि मेरा डिसीजन क्या होगा, हमको लगता है कि मेरा डिसीजन मतलब, अ, मेरा फ्यूचर ये होगा, प्रोबेबली ये होगा, श्योर नहीं है। ऊपर लीनियर प्रोग्रामिंग में हम सर्टेन थे कि ये होगा, यहाँ पे श्योर नहीं है। तीसरा गेम थ्योरी, यहाँ पे ना गेम चलता है, ये हमेशा कॉम्पिटिटिव सीन में होगा। कब होगा? कॉम्पिटिटिव राइवलरी के टाइम, कॉन्फ्लिक्ट के टाइम। जब तुम किसी के साथ कंपटीशन कर रहे हो तब ये थ्योरी लगाओ, गेम खेलो उसके साथ, गेम खेलो कि तुमको गेन करना है ज्यादा और खर्चा रखना है कम, ताकि तुम वही चीज को बेटर दाम पे बेच पाओ। मानो अलग-अलग गेम होता है, टू पर्सन, दो लोगों के बीच में कंपटीशन, तीन लोगों के बीच में competition, N number of person, बहुत सारे लोगों के बीच में कंपटीशन, या फिर zero sum, non zero sum games, ये सब एक गेम थ्योरी का कॉन्सेप्ट है। पहला था लीनियर प्रोग्रामिंग, जिसमें हमको पता है क्या होने वाला है, अपना रिसोर्सेज को मैक्सिमम यूज करो, अपना कंस्ट्रेंट्स को मिनिमम रखो, डिसयूटिलिटी उसका कांस्टेंट के कारण नुकसान होने को कम से कम रखो। दूसरा प्रोबेबिलिटी डिसीजन थ्योरी, इसमें पक्का नहीं फ्यूचर में क्या होने वाला है, तो हम डिसीजन लेंगे क्या देखते हुए, पहला स्टेट ऑफ नेचर, कैसा प्रॉब्लम है, दूसरा इंफॉर्मेशन जो मेरे पास है, तीसरा सब्जेक्टिव जजमेंट, ये तीन चीज का ध्यान रखते हुए। तीसरा गेम थ्योरी, एक खाली खाली कॉम्पिटिटिव वाला टाइम पे लगेगा जब तुम्हारा कंपटीशन चल रहा है, मानो दो लोग के साथ या फिर उससे ज्यादा के साथ, तब क्या करना है तुमको, इस गेम के अकॉर्डिंग बेहतर होना आगे वाले से, खर्चा को कम करना है, अपना प्रोडक्ट को बेहतर करते जाना है, that's it. दो टाइप का एग्जाम्पल दिया, एक तो टू परसेंट थ्री परसेंट होता है, एक zero sum non zero sum, that's it. Detail में क्या होता है कैसे होता है अभी नहीं समझना, बाद में समझना। चौथा क्यूइंग थ्योरी, इसमें क्या होता है, जब तुम्हारे पास वेटिंग लाइन प्रॉब्लम है, एक दो नहीं बहुत सारे प्रॉब्लम है पड़े हुए आगे में, इरेगुलर डिमांड के कारण, तब ये थ्योरी लगेगा। I am repeating, ये टेक्निक वेटिंग लाइन प्रॉब्लम में लगता है। कब कब? पर्सोनल, इक्विपमेंट, सर्विसेज, पर्सोनल मतलब लोग, इक्विपमेंट मतलब सामान, सर्विसेज, ये सबको लेके है। क्यों इरेगुलर डिमांड है इसका? जैसे कि, अ, जैसे कि एडवोकेट, इसका रेगुलर डिमांड नहीं होता, इरेगुलर होता है। एडवोकेट एक सर्विस है। जैसे कि मशीन वगैरह, जो कि, अ, ट्रैक्टर्स वगैरह यूज होते हैं खेती में, हर बार नहीं होंगे, कभी-कभी होंगे, साल के अकॉर्डिंग, सीजन के अकॉर्डिंग। अम्ब्रेला, तो ये सब का क्यूइंग थ्योरी यहाँ पे लगाते हैं। मतलब एक ऑप्टिमेट वॉल्यूम, अ, वॉल्यूम ऑफ फैसिलिटीज देखो कि वेटिंग पीरियड कम से कम रखें। On the one hand waiting period कम रखना है, दूसरा तरफ इन्वेस्टमेंट तैयार रखो, ठीक है। एक तरफ वेटिंग पीरियड कम करना है हमको, मतलब कि जैसे छाता बनाते हैं हम लोग, तो हमको कम से कम, अभी लोग आए, बारिश चालू हो गया लेकिन मेरे पास छाता नहीं, क्यों हम बना के नहीं रखें। तो एक इस चीज का ध्यान रखो कि जैसे बारिश आए वैसे तुम मार्केट में छाता बेचना चालू कर सको। दूसरा इन्वेस्टमेंट, छाता बना के रखना पड़ेगा, भाड़ा में रूम लेना होगा, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम बैठाना होगा, फैसिलिटी वैसा देना होगा, तो इस चीज का ध्यान रखना। अगेन इस मेथड में दो बात का ध्यान रखना है, पहला वेटिंग पीरियड, दूसरा इन्वेस्टमेंट। इसका कुछ एग्जाम्पल है, public transport facility, hospital, big department, वो, वो लोग जो है क्यूइंग थ्योरी यूज करते हैं। सिमुलेशन, ये एक ऐसा टेक्निक है जब हम लोग एक सिस्टम का बिहेवियर, अभी सिंपल वर्ड में एकदम बताते हैं हम, ठीक है, एकदम सिंपल वर्ड में। एक ऑफिस है, मेरे को पता नहीं, हम एक नया रूल ला रहे हैं कि जितने भी इंप्लॉइज आएंगे सबको यूनिफॉर्म पहन के आना है। अब इसका फायदा होगा कि नुकसान मेरे को नहीं पता। हम क्या करेंगे, एक डमी क्रिएट करेंगे, मतलब हम बोल देंगे कि एक यूनिफॉर्म तुम लोग दस दिन तक पहन के आओ, टेन डेज के लिए। ऐसे ही एक नया सिमुलेट के एनवायरनमेंट बनाए हैं, ठीक है, रूल नहीं बना अभी। फिर हम चूज करेंगे दस दिन का रिजल्ट के ऊपर कि मेरे को क्या डिसीजन लेना है। ये सब हम किसी और बड़ा बिजनेस को देखते हुए कर सकते हैं, अपना खुद का इमेजिनेशन से कर सकते हैं, कैसे भी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, एक सिस्टम बैठ रहा है जो कि आर्टिफिशियल है, असल में नहीं हुआ, खाली डेमो है। जब एनवायरनमेंट जो होता है काफी कॉम्प्लेक्स होता है और पॉसिबल नहीं है कोई एक चीज को करना अच्छे से, पता ही नहीं है क्या करना है, तो यहां पे वो हम लोग कर सकते हैं कि नहीं समझ में आ रहा क्या करना है, एक बार लगा के देख लो आर्टिफिशियली, अंदर ही अंदर सिमुलेट कर लो सेटिंग आर्टिफिशियली, एक्सपेरिमेंट करके देखो अलग-अलग पॉसिबिलिटीज से, तब ना पता चलेगा क्या करना है। This is simulation. अलग-अलग पॉसिबिलिटीज को आर्टिफिशियल सेटिंग में देखो, ना कि नेचुरल सेटिंग में। नेटवर्क टेक्निक दो होता है, सीपीएम, पीआरटी। सीपीएम मतलब क्रिटिकल पाथ मेथड, पीआरटी यानी कि program evaluation and review technique. ये क्या होता है भैया, ये क्या होता है भैया, दिमाग मत लगाओ, थोड़ा कॉम्प्लेक्स चीज है। अभी सिर्फ ये समझना है कि नेटवर्क टेक्निक क्या होता है। बहुत बार ना कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट्स होते हैं जिसमें टाइम और कॉस्ट बहुत ज्यादा लगता है। इस टेक्निक का ये मोटिव होता है कि वो दोनों को मिनिमम रखें, खर्चा भी कम से कम रखें और कम से कम वक्त में प्रॉब्लम का सोल्यूशन दे दें। ये एक क्रिटिकल पाथ है, आसान नहीं है, लेकिन करना पड़ता है। यहां पे मैनेजर को अपना अटेंशन देना बहुत जरूरी है।
एक डायग्रामेटिक नेटवर्क ऑफ एक्टिविटीज बनाया जाता है जिससे प्रोजेक्ट कंप्लीट हो। मतलब एक नेटवर्क बनाएगा, ये काम करो, फिर ये करो, फिर वो आदमी ये करेगा, थर्ड आदमी ये करेगा, फोर्थ आदमी ये करेगा, ऐसे एक नेटवर्क बना दो और काम को चालू करवा दो। डिसीजन उसी के बेसिस पे होगा, ठीक है। मतलब एक आदमी सब चीज नहीं देख रहा है, एक नेटवर्क बना हुआ है अलग-अलग लोगों का, डिसीजन भी वो लोग लेंगे, तो टाइम और कॉस्ट उससे कम लगेगा। This is network technique. दो टाइप होता है, सीपीएम एंड पीईआरटी। अब आते हैं modern technique for non programme decision. अभी हम लोग क्या सीखें कि ये भैया प्रोग्राम्ड है, प्रोग्राम डिसीजन, कि मेरे को पता है कि ये प्रॉब्लम आ सकता है तो ये डिसीजन लेंगे। नॉन प्रोग्राम अचानक से आ गया तो पहला क्रिएटिव टेक्निक, लॉकडाउन इंडिया में था, नॉन रूटीन चीज हर बार होता है, हर साल होता है, नहीं, नया था, क्रिएटिव था। क्रिएटिविटी क्या होता है? It refers to the ability to generate new ideas and new ways of doing things. नया तरीका से नया चीज को करना। Brainstorming is one of the creative technique. Brainstorming यानी कि खुद से सवाल करते रहना लगातार किसी एक प्रॉब्लम को लेकर और अलग-अलग सोल्यूशन देखते रहना टाइम टू टाइम। ये होता है ब्रेनस्टॉर्मिंग। ब्रेन को एकदम काम पे लगा देना अलग-अलग आइडिया को सोचने के लिए, ताकि किसी भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकले। असल में ये ग्रुप बेस्ड टेक्निक है, ग्रुप चाहिए होता है इसके लिए, एक आदमी से नहीं चलेगा। ग्रुप बैठेंगे, अपना अपना ऑप्शन देंगे, उसमें से एक बेस्ट सोल्यूशन निकल के आएगा। हो सकता है आइडियाज वाइल्ड हो, इम्प्रैक्टिकल लगे शुरुआत में, लेकिन वो क्रिएटिव हो सकता है और हो सकता है कल को वो प्रैक्टिकल हो जाए। तो क्रिएटिव is easy, एकदम आसान, नया आइडिया लाओ, नया तरीके से काम करो, ग्रुप में करते इस बात को याद रखना है। Participative techniques, employ participation in management और डिसीजन मेकिंग काफी जरूरी है। भले ही लोग बोलते हैं कि गलत है, बट ये चीज देखा गया है कि बेहतर रिजल्ट क्रिएट करता है, उनको मोटिवेट करता है। हम लोग पढ़े हैं मोटिवेशन एंड लीडरशिप में, जो पार्टिसिपेटिव अप्रोच है कि उनको बुलाओ और पूछो उनसे कि वो क्या काम करना चाहते हैं, उनका क्या, अ, राय है किसी प्रॉब्लम को लेके। इससे डिसीजन मेकिंग बेहतर होता है, क्यों लो-, बहुत सारे लोग इन्वॉल्व हो रहे हैं तो क्वालिटी जो है डिसीजन का वो बेहतर होते जाता है, बेटर बेटर चीज आएगा, लोग अपने में, अपने में मोटिवेट भी होंगे, कमिटेड भी रहेंगे काम से। और कल को किसी एक आदमी का डिसीजन लिया तो वो कमिटमेंट रहेगा कि ये मेरा था, मेरा, मेरे जो ऑप्शन है, मेरा जो ओपिनियन है उसको सर चूज किए हैं तो मेरे को अच्छे से करना है, ठीक है। तीसरा heuristic technique, it is a sophisticated type of trial and error technique to find solution to complex problems. मतलब कि यहाँ पे क्या हो रहा है, ट्रायल और एरर, हम ट्राई कर रहे हैं, सही हुआ तो ठीक, गलत हुआ तो फिर से ट्राई करेंगे, स्टेप बाय स्टेप, हर स्टेप में ऐसे ही चलेगा।
यहाँ पे इस चीज को देखा जाता है कि डिसीजन मेकिंग कॉम्प्लेक्स है, स्ट्रैटेजिक है, रैशनल और सिस्टमैटिक नहीं है। It is bound to be sporadic and fragmented. क्यों? गैप है बीच में। भैया दो नया वर्ड आया, स्पोरैडिक एंड फ्रैगमेंटेड। इसका मतलब क्या होता है? दोनों का मतलब एक ही है, बिखरा हुआ। ठीक है, हो सकता है इस मेथड में गैप का इंफॉर्मेशन के कारण काफी बिखरा बिखरा लगे सब कुछ, गोल्स में कॉन्फ्लिक्ट हो, ह्यूमन बिहेवियर अलग आए, गलत हो जाए कुछ, नेचर अनसर्टेन हो, लेकिन ये ट्रायल एरर है, इसमें ऐसा कोई रूल वगैरह नहीं है। कुछ सर्टेन रूल्स ऑफ थंब लगा के ह्यूरिस्टिक्स, ह्यूरिस्टिक एक आदमी थे वो कर भी लेते थे, बट ऐसा कोई मतलब स्ट्रिक्ट रूल नहीं है। सिंपल वर्ड में ह्यूरिस्टिक मतलब ट्रायल एरर, कोशिश करो, पास हुए तो ठीक, फेल हुए तो फिर से करेंगे। आजकल कंप्यूटर लगा देता है यहां पे ताकि तुरंत तुरंत काम हो ह्यूरिस्टिक टेक्निक में। तो तीन टेक्निक नॉन प्रोग्राम्ड के लिए, क्रिएटिव, पार्टिसिपेटिव एंड ह्यूरिस्टिक। अब आखिरी हिस्सा हमारे सिलेबस का, guideline for effective decision making. एक अच्छा से डिसीजन लेने के लिए क्या करना होगा, इसके लिए भैया आप थोड़ा गाइडलाइंस दे दो हम लोग को। पहला, मल्टीपल डिसेंट्रलाइज सेंटर लगाओ, एक आदमी का हाथ में सब कुछ मत दो डिसीजन, मल्टीपल सेंटर लगाओ, बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है तो। डेलीगेशन ऑफ एडिक्वेट अथॉरिटी, सारा पावर एक आदमी का हाथ में मत दो, डेलीगेट, डेलीगेशन रखो, बांट के रखो, ताकि हर जगह पे अलग सोच समझ से डिसीजन लिया जाए। दूसरा, determination of appropriate decision making workload at each centre. Her centre में जो तुम लोड देके रखा है उसको देखो, कहीं वो ज्यादा तो नहीं है, ओवरलोड तो नहीं हो रहा है। तीसरा, कोऑर्डिनेशन रखना बहुत जरूरी है सारे सेंटर्स के बीच में, कम्युनिकेशन रखना बहुत जरूरी है, कंसिस्टेंसी रखना कोऑपरेशन का बहुत जरूरी है। टाइम टू टाइम चेक करते रहो कि सारे लोग काम ठीक से कर रहे हैं कि नहीं। तुम मैनेजर हो, ये सब मैनेजर का नजरिया है। पहला, अलग-अलग लोग को अलग-अलग काम दो, सबको एक काम नहीं देना है। दूसरा, वर्कलोड हर किसी को थोड़ा-थोड़ा दो। तीसरा, चेक करते रहो कंसिस्टेंटली कि सा-, कि कोई ओवरलोड तो नहीं, काम सही से हो रहा है कि नहीं हो रहा है। एक्सपर्ट एडवाइजरी स्टाफ रखो, अच्छे लोगों को रखो जो एडवाइस करे तुमको जब भी जरूरत हो। Formulation and communication of organisational objective, अरे तुम डिसीजन लिया, अपना ऑब्जेक्टिव, अपना पॉलिसी, ये सबको लोगों के बीच में, मैनेजर के बीच में बताओ कि ये मेरा डिसीजन है। Number 6, design and installation of decision support system which include information and control system so as to provide logistic support to managers. एक ऐसा सपोर्ट सिस्टम बनाओ, लोगों को अपने सपोर्ट में रखो, ऐसा एनवायरनमेंट रखो, ऐसा कंट्रोल रखो अपने ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर कि तुम्हारा काम आसानी से हो। So this was decision making. अगर किसी भी टाइप का डाउट हो please WhatsApp me. Thank you.